प्रश्न नंबर तीन, निम्नलिखित विषय पर चर्चा कीजिए। उसमें हमें एक महात्मा गांधी और देश प्रेम, तो उसमें आपको महात्मा गांधी जी ने किस तरह देश प्रेम के खातिर जो जो कार्य किए थे उसके बारे में आपको तीन या चार वाक्य लिखने हैं। तो वो आपको अपने हिसाब से सोचकर आपकी नोटबुक में लिखना है कि किस तरह गांधी जी ने हमारे देश के लिए जो कार्य किया था। दूसरा है, इंसान अनूठा कब कहलाता है? तो जब इंसान कुछ असाधारण कार्य करता है तो वह इंसान अनूठा कहलाता है। जैसे नेपोलियन, नेपोलियन बचपन से ही सच बोलता था कि कितनी भी विपरीत परिस्थितियाँ क्यों ना हो, वो हमेशा सच बोलता है। वैसे नियमों पर चलकर यानी अच्छे गुणों को अपनाकर जीवन में हम अनूठे इंसान बन सकते हैं। तुम अपने देश की सेवा कैसे करोगे? तो आप यहाँ पे हमने देखा था कि भगत सिंह है, गांधी बापू है, सुभाष चंद्र बोस है, सरदार वल्लभ भाई पटेल है, ये सारे जो देशभक्त हैं उन्होंने हमारे देश के लिए बहुत कुछ किया है। तो अगर आपको कुछ करने का मौका मिलेगा तो आप क्या करोगे? तो एक बात तो ये भी है कि हम अच्छे इंजीनियर, अच्छे वैज्ञानिक, अच्छे डॉक्टर बन के हमारे देश में बहुत सारे विकास कर सकते हैं और हमारे देश को आगे ले ले जा सकते हैं। ऐसे भी हम हमारे देश की सेवा कर सकते हैं। इसके बारे में आप जैसा सोचते हो वैसा उत्तर आप लिख सकते हो। क्वेश्चन नंबर चार, नीचे संज्ञा से बनने वाले विशेषण शब्द दिए गए हैं, उनका वाक्य में प्रयोग करके लिखिए। विद्यार्थी मित्रों, यहाँ पे धर्म और धार्मिक, तो यहाँ पे धर्म जो है वो संज्ञा है, संज्ञा यानी नाम है जिसके बारे में हम सीख चुके हैं। और धार्मिक, धार्मिक शब्द है वो है विशेषण। विशेषण शब्द किसे किसे कहते हैं कि कोई संज्ञा की विशेषता यानी नाम की कोई विशेषता दर्शाता है तो उस शब्द को हम कहते हैं विशेषण। विशेषण का एक वीडियो मैं आपको भेजूंगी तो उसके उस उसके बारे में वो वीडियो देखकर आपको और समझ में आएगा। तो अगर हम किसी के नाम के बारे में कुछ बताते हैं, यहाँ पे मैं बात करूँगी कि ने रीमा, रीमा एक लड़की का नाम है और उसे हम कहेंगे कि वो वो बहुत ही सुंदर है, तो रीमा सुंदर लड़की है। तो रीमा के लिए हमने जो सुंदर इस्तेमाल किया वो क्या है, विशेषण है। तो वैसे यहाँ पे संज्ञा और उसके साथ विशेषण शब्द दिए गए हैं, उसका आपको वाक्य में प्रयोग करना है।
धर्म संज्ञा है, धार्मिक है विशेषण, यानी मेरा धर्म हिंदू है और धार्मिक। मैंने धार्मिक मान्यताओं को, धार्मिक मान्यताओं को मानते इंसान को देखा है। दूसरा है रंग। लाल रंग बहुत अच्छा है और रंगीन। मैंने रंगीन तितली को देखी। तीन, लोभ और लोभी। लोभ एक संज्ञा है कि लोभ कभी करना नहीं चाहिए और लोभी। लोभी व्यक्ति कभी भी सुखी नहीं होता। चार, भारत और भारतीय। मैं भारत का रहने वाला हूँ और भारतीय। मेरी राष्ट्रीयता भारतीय है। पाँच, चमक। यहाँ बहुत चमक है और चमकीला। यह घास चमकीला है। शक्ति और शक्तिमान। तो शक्ति इंसान को महान बनाती है और शक्तिमान व्यक्ति तभी कहलाता है जब उसका मन शक्तिमान होता है। सेवन, गुण और गुणवती। व्यक्ति के गुण महान होने चाहिए और गुणवती। मैंने गुणवती लड़की को देखा। बल और बलवान। बल, कभी बुद्धि, कभी बल का इस्तेमाल करो। बलवान, मैंने बलवान व्यक्ति को देखा था। दया और दयावान। दया करना इंसान का धर्म है। मैंने दयावान व्यक्ति को मंदिर में जाते हुए देखा। दर्शन और दर्शनीय। हमें मंदिर का दर्शन करना चाहिए। दर्शनीय दर्शनीय स्थल बहुत सारे हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच, उदाहरण के अनुसार लिंग परिवर्तन कीजिए। विद्यार्थी मित्रों, यहाँ पे लिंग परिवर्तन करना है तो उसमें पुत्र का होता है पुत्री, मेढक का होता है मेढकी, तरुण का होता है तरुणी, कुमार का होता है कुमारी, देव का होता है देवी और हिरन का होता है हिरनी। दूसरा उदाहरण है सांप। सांप का होता है सापिन, कुम्हार का होता है कुम्हारिन, नाग का होता है नागिन, बाघ का होता है बाघिन, धोबी का होता है धोबिन, ग्वाला का होता है ग्वालिन।
उसके बाद उदाहरण, मोर। मोर का होता है मोरनी, शेर का होता है शेरनी, जादूगर का होता है जादूगरनी, मास्टर का होता है मास्टरनी, डॉक्टर का डॉक्टर का होता है डॉक्टरनी और ऊँट का होता है ऊँटनी। विद्यार्थी मित्रों, यहाँ पे लिंग परिवर्तन में हर जगह अलग अलग होता है, जैसे पुत्र का पुत्री, सांप का सापिन और मोर का मोरनी। तो ऐसे लिंग परिवर्तन के भी कुछ नियम होते हैं जिनका वीडियो मैं आपको भेजूंगी। अब ये सारे तीनों उदाहरण हैं। उदाहरण के पांच पांच जो लिंग परिवर्तन के शब्द हैं उन सब का आपको वाक्य में प्रयोग करके लिखना है। कैसे लिखना है तो वो यहाँ पे दिया गया है ऐसे। यहाँ पे है हिरन और हिरनी, तो उसमें हिरन दौड़ रहा है और हिरनी दौड़ रही है। फिर पुत्र पुत्री, उसमें राहुल राजीव गांधी की पुत्र है, इंदिरा जी जवाहरलाल जी की पुत्री थी। तो वैसे ये सारे शब्द यहाँ पे पुत्र पुत्री, मेढक मेढक मेढकी, ये फिर कुम्हार कुम्हारिन और शेर शेरनी, पंद्रह वाक्य, पंद्रह प्लस पंद्रह यानी थर्टी, ये ये सारे वाक्य आपको उसका वाक्य में प्रयोग करके आपकी नोटबुक में लिखना है।